हेलो एवरिवान, तो 28 मार्च को बहुत से बच्चों ने क्लास 10 का माच्स बोर्ड एक्जाम दिया था, लेकिन एक्जाम कंड़ाक्ट होने के थोड़ी देर के बाद ही, CBSE ने ये notification दिया कि इस एक्जाम को फिर से कंड़ाक्ट किया जाएगा, इसके basis पे बच्चों में बहुत सारा पानिक हुआ और बहुत से बच्चे confused है, हमारे पास बहुत से questions आ रहे हैं regarding this reconduct of the exam, तो हमारी इस वीडियो में हम आपके सभी doubts को clear करने की कोशिश करेंगे, सबसे पहली बात जो हमको consider करनी हैं वो ये कि exam reconduct क्यों किया जा रहा है, CBSE को ऐसा लगता है कि exam conduct होने से पहले paper leak हो गया था, तो अगर तो अब कुछ लोगों को पहले से ही पता चल गया था कि paper में क्या आने वाला है, it is unfair for the other students to be marked on that paper, इसलिए CBSE एक और paper conduct करना चाहता है, for the fairness for all students. Please note that CBSE has not declared the date for the reconduct of the exam yet, it has only said कि इस week के end तक CBSE final date बताएगा कि कभी exam होने वाला है, अगर तो इससे related कोई भी rumors आप लोगों को दिखते हैं, news channel या फिर एक्सेक्टरों में, please do not believe them. We would suggest all our students to please stop panicking, आप सभी लोगों को इस next exam को या फिर रेकंड़क्ट अफिर एक्सेक्टरों को एक नहीं opportunity के साथ ट्रेट करना चाहिए, अगर तो आप लोगों का paper बहुत ही अच्छा हुआ था, then that means कि आप लोगों ने अच्छे से prepare किया था, और अब जो time आप लोगों को म मिला है, आपको उसमें और sample papers practice करने चाहिए, and now you should even aim for full marks, और अगर तो आप मेंसे कुछ लोगों का paper अच्छा नहीं हुआ था, तो आपको इस paper को attempt करके पता चल गया होगा कि आपने क्या गलतियां की थी, या फिर आप लोग कहां पे lag कर रहे हैं, तो अब इस time को अपनी ग सकते हैं, और ये भी verify कर लें कि आप लोगों ने क्या गलतियां की थी, ताकि next exam में आप definitely उन गलतियों को ना करें, आप में सिर बहुत बच्चे हमसे एक और predicted paper की भी demand कर रहे थे, तो maths का एक और predicted paper हम लोग हमारे app पर Monday या फिर 2nd April को upload करने वाले हैं, stay tuned and happy learning. We hope you found our class 10 revision series useful. If you want more tips on how to ace the board exams, click here and continue learning.